हेलो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है ct scan की फोर्थ जनरेशन पे। हम first, second and third generation पढ़ चुके हैं। आज हमारे पास में फोर्थ जनरेशन है। हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि हमारे पास में हमारी जो फोर्थ जनरेशन है उसके अंदर पे क्या-क्या डेवलपमेंट हुए हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि हमारी जो फोर्थ जनरेशन है वो फोर्थ जनरेशन जो डेवलप हुई है वो डेवलप हुई हमारी 1976 में। किसमें हुई है? 1976 में। हमने सारी जनरेशन के बारे में बात करी है कि कौन सी जनरेशन हमारी कौन सी डेट को जो है, कौन सी सन में हमारे पास में या कौन से ईयर में हमारे पास में डेवलप हुई है। तो ये हमारे पास में जो फोर्थ जनरेशन है, फोर्थ फोर्थ जनरेशन हमारे पास में 1976 में डेवलप हुई है। और ये हमारे पास में जो फोर्थ जनरेशन है, फोर्थ जनरेशन भी ऑब्वियसली हमारे पास में होल बॉडी जो एनाटमी है उसको स्कैन कर पा रही है। क्या कर पा रही है? Whole body scan. ये हमारे पास में स्टार्ट हुआ था हमारी थर्ड जनरेशन से, मतलब फर्स्ट और सेकंड जनरेशन जो हमारे पास में थी वो सिर्फ हमारे ब्रेन के स्कैनिंग के लिए थी, लेकिन थर्ड और फोर्थ जनरेशन, जैसे हमने थर्ड जनरेशन में भी बात करी थी, और फोर्थ जनरेशन भी हमारी होल बॉडी स्कैन के लिए है, मतलब हमारी पूरी बॉडी का हम इसमें स्कैन कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखो क्या-क्या चेंजेस हुए हैं और किस-किस तरीके के चेंजेस इसमें आए हैं। सबसे पहली चीज कि हमारे पास में fan shape, wide fan shape beam इसके अंदर यूज की गई है। देखो हमारी थर्ड जनरेशन के अंदर पे भी फैन शेप बीम यूज की गई थी और ऑब्वियसली जितनी थर्ड जनरेशन के अंदर पे फैन शेप बीम यूज की थी, जितनी वाइड वाइड एंगल उसके अंदर पे यूज किया गया था, इसके अंदर पे भी उतना ही यूज किया गया है, 50 डिग्री टू 55 डिग्री। कितना? 50 डिग्री टू 55 डिग्री जो वाइड एंगल है फैन शेप बीम है, उतनी डिग्री यहाँ पे हमारे पास में भी जो है इसका एंगल यूज किया गया है। फैन शेप बीम को उतना ही इसके अंदर पे भी यूज किया गया है। लेकिन इसके अंदर पे एक चीज है, इसके अंदर पे हमारे पास में जो फैन शेप बीम को यूज किया गया है वो कंटिन्यूअस फैन शेप बीम को यूज किया गया है। मतलब कि हमारी थर्ड जनरेशन के अंदर पे क्या हो रहा था कि हमारी जो ट्यूब थी, xray ट्यूब थी, उस xray ट्यूब से जो फैन शेप बीम निकल रही थी, मतलब कि ये हमारे पास में ये हमारी xray बीम है, ये xray बीम हमारे पास में क्या हो रही थी, ये हम जैसे ही एक स्कैन होता है, मतलब कि एक हमारे पास में एक प्रोजेक्शन हमने ली, उसके बाद ये बंद हो जाएगी, फिर ये रोटेट करेगी, फिर ये एक प्रोजेक्शन लेगी, तो इस तरीके से वहां पे ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ होती रह रही थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, कॉन्टिन्यूअस, मतलब कि अब हमारी xray ट्यूब से रेडिएशन जो है वो कंटिन्यूअस निकलती रहेगी। क्या निकलती रहेगी? कंटिन्यूअस निकलती रहेगी। और किस शेप में निकलेगी? वाइड फैन शेप में भी निकलेगी। किसमें निकलेगी? Wide shape fan shape beam में निकलेगी। दूसरी चीज इसके अंदर पे जो सबसे बड़ी चेंजिंग है वो चेंज ये है कि इसके अंदर पे जो डिटेक्टर्स यूज किए गए हैं वो रिंग फॉर्म में यूज किए गए हैं। किसमें किए गए हैं? रिंग फॉर्म में यूज किए गए हैं। थर्ड जनरेशन में हमने आर्क फॉर्म में यूज किए थे, लेकिन यहाँ पे हमने जो डिटेक्टर्स यूज किए हैं वो डिटेक्टर्स हमारे पास में रिंग फॉर्म में है। किसमें? रिंग फॉर्म में। और ये डिटेक्टर्स हमारे पास में कितने हो सकते हैं? ये डिटेक्टर्स हमारे पास में 2000 टू 4800 तक ये डिटेक्टर्स हमारे पास में यूज किए जाते हैं फोर्थ जनरेशन के अंदर पे, मतलब 2000 से ऊपर 4800 तक ये जो डिटेक्टर्स हमारे पास में, ये डिटेक्टर्स इसके अंदर पे यूज किए जाते हैं। और इनको लगाया अरेंज कैसे किया जाता है, इनको रिंग फॉर्म में अरेंज किया जाता है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे पास में हमारे जो डिटेक्टर्स होते हैं वो डिटेक्टर्स हमारे फिक्स्ड होते हैं। कैसे होते हैं? फिक्स्ड होते हैं। अभी तक क्या था कि हमारे पास में हमारी किसी जनरेशन में हमारे जो डिटेक्टर्स हैं वो ट्रांसलेट भी कर रहे थे, रोटेट भी कर रहे थे। अभी हमने थर्ड जनरेशन में देखा कि उसमें हमारे डिटेक्टर्स भी रोटेट कर रहे थे, हमारी ट्यूब भी रोटेट कर रही थी, लेकिन इस जनरेशन के अंदर पे हमारे जो डिटेक्टर्स हैं वो डिटेक्टर्स हमने रिंग फॉर्म में अरेंज कर दिए हैं और इनको फिक्स्ड कर दिया है। कैसा कर दिया है? फिक्स्ड कर दिया है। अब यहाँ पे हमारे डिटेक्टर्स मूव नहीं करेंगे। इसके अंदर पे क्या होगा कि हमारे पास में हमारी जो xray ट्यूब है, यहाँ पे ये हमारी xray ट्यूब है, ये xray ट्यूब हमारी रोटेट करेगी इनसाइड द डिटेक्टर्स, मतलब डिटेक्टर्स के अंदर पे ये क्या करेगी, हमारी जो xray ट्यूब होगी कंटिन्यूअस ऑन रहेगी और ये हमारी 360 डिग्री पे, मतलब कि ये इस तरीके से हमारे पास में 360 डिग्री पे क्या करेगी, रोटेट करेगी, ठीक है, inside the circle of detectors, detectors के अंदर ये रोटेट करती रहेगी। तो ये एक एडवांटेज हमें यहाँ पे मिलेगा। और इसके अंदर पे इसीलिए इस जो जनरेशन है, इस जनरेशन का जो नाम रखा गया वो नाम इसका है रोटेटरी एंड स्टेशनरी मूवमेंट पे ये फंक्शन करेगी और इसी प्रिंसिपल पे ये काम करेगी, इसी वजह से इसका नाम भी रोटेट एंड स्टेशनरी रखा गया, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ पे क्या होता है कि जो डिटेक्टर्स हमारे पास में यहाँ पे लिए जा रहे हैं, ये ऑब्वियसली हमारे पास में कौन से डिटेक्टर्स होंगे, सेंटिलेशन डिटेक्टर्स होंगे, जो कि बहुत अच्छे से काम करते हैं। जो जीनॉन गैस जो हमारे पास में है वो उस गैस के डिटेक्टर्स भी यूज किए जा सकते हैं, but scintillation is detector is better than the xenon detectors. और इसके अंदर पे हमारा क्या फायदा हुआ है, इसके अंदर पे हमारा जो स्कैनिंग टाइम है वो स्कैनिंग टाइम और रिड्यूस हो गया है। मतलब कि अब यहाँ पे हमें एक स्कैन करने में सिर्फ दो सेकंड का टाइम लग रहा है। कितना टाइम लग रहा है? दो सेकंड का टाइम लग रहा है और उससे हम एक स्कैन कंप्लीट कर सकते हैं। अब इसके अंदर पे हम बात करें कि हम इसकी प्रोजेक्शंस कितनी कर पा रहे हैं, तो इसकी जो प्रोजेक्शन आती है वो प्रोजेक्शन एक बार रोटेट करने पे ये वन थर्ड प्रोजेक्शन यहाँ पे ले रही है। कितनी प्रोजेक्शन? एक बारी में एक रोटेट पे ये वन थर्ड प्रोजेक्शंस ले रही है। तो अगर हम बात करें कि हमारे पास में ये जो 360 रोटेशन है, 360 रोटेशन पे हमारे पास में ये कितनी जो है प्रोजेक्शंस लेंगी, तो ये हमारे पास में कुछ 1080 प्रोजेक्शंस यहाँ पे आएगी। कितनी आएगी?
1080 projections total number of एक स्कैन, अगर एक स्लाइस की हम बात करें तो हमारे पास में इसके अंदर पे 1080 प्रोजेक्शंस हमें मिलेगी, क्योंकि हमारे पास में हमारी जब ट्यूब एक बार रोटेट करती है तो ये कितना करती है, 1.3 डिग्री का रोटेशन ले रही है और उस टाइम पे हमारी एक प्रोजेक्शन हमें एक प्रोजेक्शन लेने को मिल रही है। तो अगर ये 360 डिग्री पे रोटेट करेगी तो हमें यहाँ पे जो है 180 प्रोजेक्शंस, 1080 प्रोजेक्शंस हमें यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। जिसकी वजह से हमारे पास में क्या हुआ है कि सबसे पहली चीज ये है डिटेक्टर ज्यादा लगाने की वजह से अब हम इनको दोनों को रोटेट नहीं करवाना पड़ रहा है, ना इसमें ट्रांसलेशन हो रहा है, जिसकी वजह से हमारा टाइम भी बच रहा है। और दूसरी चीज इसके अंदर पे रिंग आर्टिफैक्ट्स भी हमारा हट जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास में ये बेनिफिट हमें इससे मिलेगा फोर्थ जनरेशन से कि हमारे पास में क्या हो जाएगा कि हमारे टोटल नंबर ऑफ जो डिटेक्टर्स हैं वो एक रिंग की फॉर्म में लग जाएंगे और फिक्स्ड हो जाएंगे, और उनके अंदर पे हमारी जो xray ट्यूब है वो xray ट्यूब उसके अंदर पे रोटेट करेगी, कंटिन्यूअस रेडिएशंस को एमिट करेगी और पेशेंट उसके अंदर पे पूरा एक्सपोज होगा। और एक्सपोज होने के साथ में टोटल नंबर ऑफ जो हमारे पास में प्रोजेक्शंस आएगी वो टोटल नंबर ऑफ 360 डिग्री पे हमारी प्रोजेक्शन हमें मिलेगी, और वो हमारे पास में कितनी प्रोजेक्शन होगी, 1080 प्रोजेक्शंस हमारे पास में हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी। जिसका हमें फायदा ये होगा कि ज़्यादा स्कैनिंग टाइम से और ज़्यादा जल्दी हमारा स्कैनिंग टाइम होने की वजह से हमारे पास में हमारा जो स्कैन टाइम होगा वो स्कैन टाइम हमारा रिड्यूस हो जाएगा। जैसे पिछली उस जनरेशन थर्ड जनरेशन की बात करें तो फाइव सेकेंड लग रहा था, यहाँ पे हमारा सिर्फ दो सेकेंड लगेगा। कितना लगेगा? दो सेकेंड लगेगा। तो ये हमारे पास में थी हमारी फोर्थ जनरेशन, जिस जो फोर्थ जनरेशन के अंदर पे हमारे डेवलपमेंट हुए हैं। उसके बाद हम बात करेंगे फिफ्थ जनरेशन की नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much, please subscribe my channel.